खासदार रहेंगे।
बाबा क्या बात है, बहुत बदले बदले से नजर आ रहे हैं, क्या AIMIM के टिकट के इस चक्कर तो नहीं ना?
नहीं, मैं तो अपक्ष लड़ने वाला हूँ, मुझे कोई पार्टी पे भरोसा नहीं है। पार्टी पे भरोसा है, लेकिन पार्टी के अंदर रहकर वो लोगों पर भरोसा नहीं है जो अपनी खुदगर्जी और अपने मफाद और अपनी मक्कारी करते। तो जनता रहेंगी, जनता किसको चुन के लाना है ये जनता के हित में मामला रहेगा। उनको कैसा कैंडिडेट चाहिए, कैसा यानी जैसे बर्थडे मनाने वाला चाहिए या बैनर लगाने वाला चाहिए या ज़मीनी स्थिति पे काम करने वाला चाहिए।
आप देख रहे हैं औरंगाबाद न्यूज़, मैं हूं रियाज अंसारी। तमाम दर्शकों को बता दें कि आज मैं औरंगाबाद न्यूज़ चैनल से बात कर रहा हूं और आइंदा भी मैं आपको इसी चैनल पे बोलता हुआ, न्यूज़ करता हुआ दिखाई दूंगा। इसलिए आप तमाम से गुजारिश है, विनती है कि औरंगाबाद न्यूज़ को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और जो मुझे चाहने वाले हैं, जो खासकर मुझे वो चाहते हैं, फॉलो करते हैं, उनसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। चलिए बात शुरू करते हैं। आज पूरे देश में हम देख रहे हैं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है एक पत्रकार परिषद में कि नोट के ऊपर गांधी जी के साथ साथ गणेश जी की तस्वीर और लक्ष्मी माता की तस्वीर, लक्ष्मी जी की तस्वीर भी होनी चाहिए। इसलिए कि हम हमारे जब दिन की शुरुआत करते हैं तो भगवान के आशीर्वाद से करते हैं और हमारा पूरा जीवन भगवान के आशीर्वाद से चलता है, तो क्यों ना फिर करेंसी के ऊपर भगवान की तस्वीर को लाया जाए ताकि उनका आशीर्वाद प्राप्त हो सके। ऐसी कई बातें सामने निकल के आई हैं। चलिए इसके ऊपर पूरे देश में अलग-अलग सामाजिक कार्यकर्ताओं के, नेताओं के बयानात भी आ रहे हैं। आज औरंगाबाद शहर में साहेब खाॅ पठान उर्फ बाबा जिसे कहा जाता है, ये भी एक बहुत बड़े सामाजिक कार्यकर्ता है और बेबाक अपनी राय रखने के लिए मशहूर माने जाते हैं। बाबा आज क्या कहेंगे केजरीवाल के ऊपर आप?
आज मैं केजरीवाल के ऊपर कभी हंसी भी आती है और कभी क्रोध भी होता है। आप केजरीवाल ने जो बयान दिया है कि अब और लक्ष्मी देवी की जो है तो महात्मा गांधी के बाजू में जो है तो नोट के ऊपर जो है तो इसकी फ़ोटो होना चाहिए। आप केजरीवाल को मैं पूछना चाहता हूँ, क्या बात दिल्ली के आप मुख्यमंत्री है, जब दिल्ली के अंदर दंगा होता है तो आप चुप ही बैठे रहते हैं। जब लोकतंत्र के ऊपर जो एक नारा लगाया जाता है और गर्दन कलम करने का, आप भी जब खामोश बैठे रहते हैं। मुसलमानों के ऊपर अत्याचार होता है, आप खामोश बैठे रहते हैं। जब गुजरात के अंदर आपके आठ दिन में दस दिन में दौरे होते हैं, बिल्किस जैसी बिल्किस बानो के ऊपर जो अत्याचार हुआ है, बलात्कार हुआ है, जब आपकी खामोशी समझ में आती है कि आप आरएसएस का एक दूसरा रूप है। आज मैं पूरे नेता और हिंदुस्तान के नेताओं से मैं पूछना चाहता हूँ, जब भी इलेक्शन आते आपको भगवान राम, कृष्णा, लक्ष्मी और दिगर भगवान याद आते। और मैं और कहना चाहूँगा इस बात पर कि जब जब भी देखे हमने कि पूरे दुनिया के अंदर, पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक बीजेपी ऐसी एक सरकार है और बात दिगर जो आज केजरीवाल ने भी एक मुद्दा उठाया है, तो केजरीवाल तो पढ़े लिखे है और ग्रेजुएट है, कमिश्नर भी रह चुके हैं। उनसे मैं पूछना चाहता हूँ कि आपको ये बात शोभा नहीं देती। पूरे हिंदुस्तान के अंदर कहीं जो है तो जाति के लोग होते हैं, आप नोट के बारे में कोई मुद्दा उठाएंगा कि भाई हमारी जो है तो गौतम बुद्ध की भी तो फोटो होना चाहिए, सरदार जी उठाएंगे कि भाई हमारी गुरु की इसके ऊपर फोटो होना चाहिए, कुछ मुसलमान मुद्दा उठाएंगे कि हमारी इसके इसके अंदर हमारी मज़हब की इसके अंदर एक फ़ोटो होना चाहिए। हर जाति के लोग इसके मुद्दा उठाएंगे। ये जो है मसला जो है तो पूरे हिंदुस्तान को वरगलाने का मसला है, जनता को वरगलाने का मसला है, वोट को खींचने का मसला है। आज जब जब भी इलेक्शन आते हैं इन्हों मुद्दे के ऊपर बात नहीं करते, विकास के ऊपर बात नहीं करते, आज महंगाई के ऊपर बात नहीं करते, यही जाति धर्म की बात आती रहती है। जब भी देखे हमने, जब भी जब जब भी इलेक्शन आए, आज आज देखो तुम, आज बता दो पूरे हिंदुस्तान के अंदर इंसानों का बंटवारा हो चुका है, पूरे इंसानों का बंटवारा हो चुका है। आज मुसलमान हिंदुस्तान में, मैं बताता हूँ, आज हिंदुस्तान में मुसलमान ना होते साहब और हमारे पड़ोस में पाकिस्तान जैसा एक देश ना होता, तो मैं बताता हूँ आज ये गोदी मीडिया है ना, कोई टमाटर बेचना बेचता हुआ नज़र आया होता, कोई आज जो है तो भजिए तलते हुए नज़र आया होता है, कोई पपड़, आज कोई सब्जियाँ यानी कोई तरकारी बेचते नज़र आया था। आज गोदी मीडिया जो है तो आज इस बात को उछाल रही है। गोदी मीडिया कभी भी जो है तो मुद्दे पे बात नहीं करती है, भटकाने वाले काम करती है। आज ये मुद्दा जो केजरीवाल ने उठा दिया क्या भाई आज हमारी जो है तो गणपति जो है तो इसके ऊपर एक फ़ोटो होना चाहिए, एक लक्ष्मी के फ़ोटो होने चाहिए। कभी भी हमने मीडिया को, ये मीडिया को कभी भी जो है तो विकास के नाम पे कभी मुद्दा उठाते ही नहीं देखा। कभी भी हमने जो है तो गरीबी के ऊपर जो अत्याचार, पेट्रोल डीजल महंगाई के ऊपर मुद्दा उठाते नहीं देखा। ये सिर्फ मुद्दे उठाती है मीडिया और जो है तो ये जो सरकार तो सिर्फ धर्म के नाम पर मुद्दा उठाती है।
बाबा आज हम देख रहे हैं कि मैंने इससे पहले भी आपकी न्यूज़ कवर किया था। आज इत्तेफाक से देखिए आज जुमे का दिन है और आज औरंगाबाद ज़िले के खासदार इम्तियाज जलील साहब की पत्रकार परिषद है और उसमें मैंने प्रेस नोट में पढ़ा हूँ कि नशा मुक्त अभियान पर, पर, पर ले रहे हैं और आपने भी काफ़ी अभियान चलाया है, तो कहीं ना कहीं आपको खुशी भी हो रही है कि आप उनके साथ मिलकर काम करेंगे ताकि और समाप्त हो जाए नशा।
मैं देखो साहब, मैंने इससे पहले भी बाइट के अंदर बताया था कि ये काम अकेले का नहीं है। imtiaz jaleel आगे आते तो हमारा उनको सपोर्ट है, हम उसके उनके साथ में रहेंगे, लब्बैक है हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। लेकिन हम जब भी जब जब भी मुद्दा उठाते हमने जब जब भी जो भी मुद्दा उठाया, घाटी का मुद्दा उठाया, जो भी मसले मसाइल का मुद्दा उठाया, जब भी किसी के परिस्थिति ख़राब यानी हालात के ऊपर हमने जब भी मुद्दा उठाया तो हमने जनता के हित में बात की। जो भी शराब का मुद्दा उठाता है तो हम जनते जनता के फ़ायदे की बात करते हैं इसके ऊपर, जनता को इसके अंदर कैसा फ़ायदा पहुँचे। और बात दिगर जब भी जब जब भी नेता जो है तो मुद्दे उठाते हैं, हमने इसके अंदर देखा है इनका अपना खुद का मफाद ज़्यादा होता है, खुद के ज़्यादा मफाद के लिए जो मुद्दे आगे उठाते। मैं अपील कर रहा हूँ तमाम नेताओं से औरंगाबाद शहर के, इन्होंने अपने खुद के मफाद का छोड़कर जनता की मफाद, जनता के फ़ायदे के लिए मुद्दा उठाएंगे तो बहुत बेहतर रहेगा।
साहब नशा मुक्त बोले तो जनता के मफाद में ही है ना, जनता का मफाद ही चाहिए। मतलब जैसा आप बोले गए
साहब, जनता का मफाद नहीं है, जनता का मफाद देखो आप सोचो बात, यानी कोई भी मसले ऐसे होते, घाटी जैसे मसले होते, यानी शराब के यानी बंदी के बंदी कराने के जो मुद्दे होते हैं, यानी उनको बंद करने के जब मुद्दे होते हैं ना, तो कहीं मुझे ये नज़र आता है कि राज नेता लोग, जो नेता लोग होते हैं ये खुद अपनी जाति फ़ायदे के लिए मुद्दे उठाते रहते हैं। मैं इनसे अपील कर रहा हूँ, मेरी अदबन रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट है इनसे, एक गुजारिश करता हूँ औरंगाबाद के बड़े बड़े दिग्गज नेताओं से, आप जनता के हित में बात कीजिए, जनता की मफाद के लिए बात कीजिए, अपने खुद का मफाद छोड़कर। तो मैं समझता हूँ ये जनता आपके पास जो है तो काफिले के काफिले के साथ में आएंगी, कभी आपकी गीबत नहीं करेंगी, आपकी बुराई नहीं करेंगी, आपके बारे में कोई बोहतान नहीं लगाएंगी, जब जनता के हित में काम करोगे तो।
साहब हमने इस वार्ड का कई बार दौरा किया है और कल यानी कि उनतीस तारीख शनि दिन है, शनिचर का आ रहा है, कल नारेगांव के अंदर ख्वाजा इम्तियाज जलील साहब यहाँ पर तशरीफ़ लाने वाले हैं, एक मेडिकल का, का इफ्तिताह करने वाले हैं, यहाँ उनका विजिट रहेगा कल। और हम देखते हैं कि जब भी खासदार के जाते हैं तो लोग एक आमतौर से जो छोटे मोटे कार्यकर्ता बोलिए, नेता बोलिए, सामाजिक कार्यकर्ता बोलिए, निवेदन देते हैं। और ये नारेगांव की समस्या यहाँ कब्रस्तान और सरकारी दवाखाना नहीं है, जैसा आपने बताया था इससे पहले सर, सरकारी जगह भी है। तो कल मौका बड़ा अच्छा रहेगा, खाजा साहब हो सकता है कि यकीन नाइन्टी नाइन परसेंट वो आपके वार्ड में मौजूद रहेंगे। तो आप शहर के मतलब वार्ड के कुछ लोग मिलकर उनसे सामने बात फिर बात दोहराएंगे, याद दिलाएंगे कि साहब थोड़ा सा ध्यान दीजिए।
बहुत अच्छी बात है। मैं imtiaz jaleel साहब को ये जो कैम्प रखा है, दुआ फाउंडेशन ने जो जो ये कैम्प रखा है, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। और imtiaz jaleel साहब और डॉक्टर गफ्फार कादरी के नेतृत्व में ये जो है तो कैम्प रखा गया है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी की बात है, जब गरीबी के मसले के जो है तो मसाइल उठाते हैं तो हमारी दुआएं भी उनके साथ में है और हम बार बार उनको मुबारक, ऐसा काम करते रहोगे तो मुबारकबाद देते हैं। imtiaz jaleel साहब को भी ऐसे काम करते रहिए। ऐसा नहीं है कि भाई चलो मुसलमानों के लिए, मैं तो कहूँगा कि हर जाति, हर धर्म, हर लोगों के लिए ऐसा काम होना चाहिए, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, हर धर्म का लोगों का काम अगर से ऐसा होता रहेगा तो मैं समझता हूँ कि आने वाले imtiaz jaleel साहब जो है तो हो सकता है, हो सकता है, मेरी भी दुआ है कि imtiaz jaleel साहब आने वाले खासदार भी हो सकते हैं। अगर से ऐसे ही काम उन्होंने हर हिंदू धर्म के महल्ले में भी ऐसे काम रखे, हर जो भी मसले मसाले हिंदुओं के होते हैं उन्होंने मसले सॉल्व करने को यानी करे, तो मैं समझता हूँ इंशाअल्लाह उम्मीद है अल्लाह के ज़ात से कि जो कि आने वाले वक्त में imtiaz jaleel साहब ही जो है तो खासदार रहेंगे।
बाबा क्या बात है, बहुत बदले बदले से नज़र आ रहे हैं, कहीं MIM की टिकट के इस चक्कर तो नहीं ना?
नहीं, मैं तो अपक्ष लड़ने वाला हूँ, मुझे कोई पार्टी पे भरोसा नहीं है। पार्टी पे भरोसा है, लेकिन पार्टी के अंदर रहकर वो लोगों पर भरोसा नहीं है जो अपनी खुदगर्जी और अपने मफाद और अपनी मक्कारी करते हैं। तो मुझे मक्कारों से नफरत है, मुझे पार्टियों से नफरत नहीं है। मैं तो हर पार्टी को चाहता हूँ, हर पार्टी ऐसी पार्टी जो है तो ख़राब नहीं हुआ करती है। पार्टी में रहकर जो मक्कारी करते हैं और गलत पार्टी के नाम को यानी बदनामी करते हैं, ऐसे लोगों से मुझे नफ़रत है। मुझे, मैं इनसे मोहब्बत नहीं, इनसे नफ़रत ही करता हूँ। आप जैसा आपने सवाल करा कि अब MIM की टिकट, देखो ये तो जनता रहेंगी, जनता किसको चुन के लाना है ये जनता के हित में मामला रहेगा। उनको कैसा कैंडिडेट चाहिए, कैसा यानी जैसे बर्थडे मनाने वाला चाहिए या बैनर लगाने वाला चाहिए या ज़मीनी स्थिति पे काम करने वाला चाहिए, यानी जनता के अंदर रहकर भी काम करने वाला ऐसा नेता चाहिए। ये पब्लिक जो है तो डिसाइड करेंगी, पब्लिक चुनेंगी और ये पब्लिक के ऊपर जो है फैसला रहेगा, वो किसी पार्टी से लड़ना है या अपक्ष से लड़ना है या किसी पार्टी से लड़ना है।
साहब ये बताइए कि मैंने भी बहुत न्यूज़ कवर कर रहा हूँ खासदार साहब की, बहुत गली में उद्घाटन और रास्ते का उद्घाटन हो रहे हैं, सारी बातें हैं। अगर मैं नारेगांव की अगर बात करूँ तो नारेगांव के अंदर खासदार साहब के निधि जो भी काम हुए हैं या हो रहे होने वाले हैं, आप खासदार साहब से कितने मुतमईन हैं, कम से कम आपके वार्ड के हद तक?
साहब औरंगाबाद के अंदर चार मंत्री है, चार, दो खासदार है, दो खासदार है साहब और चार मंत्री है, तो औरंगाबाद का डेवलपमेंट कितना हुआ आप बताइए।
जी,
आप, आप सर्वे कीजिए, औरंगाबाद में पूरा सर्वे कीजिए आप, यानी चार मंत्री होने के बावजूद भी और दो खासदार होने के, होने के बावजूद भी औरंगाबाद में, मैं बोलता इतने मंत्री और इतने खासदार होने के बावजूद भी जो है तो औरंगाबाद एक नमूना बनना चाहिए था, वो स्मार्ट सिटी बनना चाहिए था कि हिंदुस्तान के अंदर ये एक शहर हमारा औरंगाबाद जो मराठवाड़ी की राजधानी कहलाती है, हमारे बुज़ुर्गों की यहाँ पे जो है तो आमदनी हुई है। ये एक ऐसा एक शहर है जो दुनिया के अंदर इसका नाम चलता है। इस शहर को इन्होंने ऐसा चमकाना चाहिए थे कि वाकई कि हमारे एक औरंगाबाद शहर है, एक ऐतिहासिक शहर है। लेकिन आज ये औरंगाबाद जहाँ देखो वह खंडर नज़र आता है। साहब बताओ, चार चार मंत्री होने का, दो दो खासदार होने का हमारे औरंगाबाद को क्या फ़ायदा पहुँचा है?
अब साहब बाबा एक बात में इस सवाल में एक और सवाल निकल के आ रहा है। अभी अपने चार का है, आमदार मिला के खासदार मिला के चार हो रहे हैं, फिर ऐसा क्यों मीडियम चलता है कि भाई खास खासकर imtiaz jaleel साहब भी जो है तो उनको दोष ठहराया जाता है, उनका नाम लेकर उनको ठहरा किया है, भाई इंसाफ तो होना चाहिए ना।
बराबर है, आपकी बात सही है। imtiaz jaleel साहब को टारगेट इसलिए बनाया जाता है कि वो एक मुसलमान खासदार है, बाकी कुछ नहीं है। मैं तो बोलता चार मंत्री और भी है, इन्हों जो है तो अपना तकिया लेके अपने बिस्तर पे सोए हुए हैं, इनके बच्चे ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इनके बच्चे एसी में रह रहे हैं, इनके बच्चे जो है तो लंदन अफ्रीका जैसे देशों में पढ़ रहे हैं। लेकिन आज इनको वोट देने वाले लोग, इनको चुना कर लाने वाले लोग आज बेकारी, बेरोज़गारी और बदहाली की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। साहब ऐसा हम बोलते रहते हैं भाई imtiaz jaleel साहब के ऊपर टारगेट आप बहुत से लोगों करते रहते हैं, लेकिन ये हमारे लोगों की खामियां हैं, हमारे लोगों की कमज़ोरियां हैं। आज मैं बताना चाहता हूँ, तुम बोलेंगे भाई imtiaz jaleel साहब की आप तारीफ़ कर रहे हैं, नहीं, imtiaz jaleel साहब की तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ। imtiaz jaleel साहब अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी मेहनत कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, मुझे खुशी है। जब जब भी imtiaz jaleel साहब ने काम को रुकावट डाली, मैंने बाइट के अंदर imtiaz jaleel साहब को होशियार करने की कोशिश की कि imtiaz jaleel साहब ये बाइट सुनकर कम से कम हमारा मोहल्ले का विकास कर सके, हमारे बस्ती का विकास कर सके। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको भी खुशी हुई, हमारे बाइट के ऊपर कई imtiaz jaleel साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह कई जगह काम चालू किया। मैं फिर भी उनको एक मुबारकबाद देता हूँ।
तरह से आपने साहेब खाॅ पठान साहब की बात को सुना और आज जो पूरे देश में जो चर्चा का विषय चल रहा था कि नोट के ऊपर गांधी जी की तस्वीर के साथ साथ गणेश जी की तस्वीर और लक्ष्मी माता की तस्वीर भी होना चाहिए, लेकिन कहने की हम पत्रकार हैं, चौथे स्तंभ के सिपाही हैं और हमारा काम है, हमारा कर्तव्य ये बनता है कि देश हित में, समाज हित में कुछ बात को उठाया जाए और हमारा समाज में सर्वे चलते रहता है। तो समाज के दरमियान से जो बात निकल के आ रही है वो हम तमाम देश के नेताओं के सामने छोड़ रहे हैं, उनके सामने रखने जा रहे हैं कि देश में आज चर्चा है गरीब लोगों में कि हमने किताबों में पढ़ा है, धार्मिक किताबों में लिखा हुआ है कि भगवान, अल्लाह, ईश्वर, गॉड, हम जो भी नाम से पुकारते हैं, ये गरीबों के बीच में बसते हैं, उनके मन में बसते हैं। कई किताबों में लिखा हुआ है जो गरीब की सेवा करेगा वो ईश्वर सेवा करेगा। तो सवाल ये है कि फिर ऐसा क्यों नहीं हो पाता कि तमाम देश के नेता सब मिलकर गरीब की सेवा करें, उनको राशन दे, उनको अनाज दे, उनको कपड़ा दे, उनको अच्छे अस्पताल दे, उनको अच्छे रास्ते दे। अगर आप ये करते हैं तो क्यों भगवान खुश नहीं होगा? जिसे हम अल्लाह कहते हैं, राम कहते हैं, लक्ष्मी माता कहते हैं, कई नाम से पुकारते हैं, तो क्या नोट छापने से त-, त-, जो तकदीर बदल जाएगी? हम केजरीवाल से पूछना चाहते हैं, जो जनता के बीच चर्चा चल रही है, तो उम्मीद करते हैं कि सही रुख पे और सही दिशा पे आप जाएंगे। और आप चाहते हैं कि देश का विकास हो तो सबसे पहले देश में जो पैंसठ सत्तर करोड़ जनता गरीब जो है उनका विकास कीजिए। भगवान, अल्लाह, ईश्वर, गॉड तो अपने आप खुश हो जाएगा और जनता का भी विकास होगा और देश का भी विकास होगा। यह समय की जरूरत है।